हैप्पी संडे और फिर लेकर आया हूँ संडे को एक नया टॉपिक। मैंने एक ये टॉपिक पहले भी बनाया था, लेकिन शायद कुछ कंफ्यूजन रह गया या कुछ बातें बतानी रह गई जेनरिक दवाइयाँ और ब्रांडेड दवाइयों के ऊपर। लेकिन प्रॉब्लम पता क्या है? एक प्रॉब्लम है हिंदुस्तान की और एक दूसरे कंट्रियों की। सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट जो जेनरिक दवाइयाँ इंडिया ही करता है, आप यकीन नहीं मानोगे, और हमारे यहाँ उल्टा हाल है। आपको वैसे पहले मैंने बता दूं, दोबारा से बता देता हूं, जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा था पहले वाला, उसमें आवाज़ भी कुछ क्लियर नहीं थी क्योंकि बहुत पुराना वीडियो मैंने बनाया हुआ था। उस समय मुझे पता नहीं था यार, ये सब टेक्निकल प्रॉब्लम पता नहीं थी कि माइक्रोफोन भी लगाना होता है, जो भी है। चलो आज बताता हूँ कि जेनरिक मेडिसिन क्या होती हैं, ब्रांडेड क्या होती हैं और जेनरिक ब्रांडेड क्या होती हैं। ब्रांडेड मेडिसिन क्या होती है? <clears throat> ब्रांडेड मेडिसिन वो होती है कायदे से कि जैसे एक नया मॉलिक्यूल आया, कोई नया नई मेडिसिन आई, अब वो एक कंपनी उस पर रिसर्च कर रही है कई सालों से, तो उसने एक नया मॉलिक्यूल निकाल दिया, एक नई मेडिसिन निकाल दी। तो क्योंकि उसने इतनी मेहनत करी है उसके ऊपर, सरकार से कितने तरह की परमिशन ली, कितने एक्ट को फॉलो किया, कितनी बहुत मेहनत होती है, उस पर खर्चा भी बहुत आता है, तो अब वो पेटेंट करा लेती है, उसके नाम हो गया वो मॉलिक्यूल, तो वो कई सालों तक वही दवाई बन, सिर्फ वो कंपनी बना सकती है और कोई दवाई नहीं बना सकती, तो उसको बोलते हैं ब्रांडेड, कि ये ब्रांड इस कंपनी का है। अब सपोज वो पाँच साल का उसने एक टाइम ले लिया, तो वो महंगी होती है थोड़ी सी, क्योंकि उसने इतना खर्चा किया। अब वो उसका पाँच साल का एक पीरियड था, उसके बाद ये ख़त्म हो गया जी, पाँच साल के बाद अब दूसरी कंपनियां भी बना सकती हैं, तो उसको बोलते हैं जेनरिक ब्रांडेड। अब सब कंपनियां बनाना शुरू कर देंगी, तो नेचुरली उसकी जो कॉस्ट नीचे आनी शुरू हो जाएगी, वो सस्ती होनी शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब वो जो, जो मॉलिक्यूल उसने बनाया पहली कंपनी ने रिसर्च मॉलिक्यूल, तो उसको उस दौरान भी, इवन उस मेडिसिन को बेचने के दौरान भी काफ़ी सारे नॉर्म्स को फॉलो करना पड़ता था, कई सारे बीच बीच में उसको आ, क्या बोलूँ, रिसर्च करनी पड़ती थी उस साइड के, उसके साइड इफ़ेक्ट ये वो, तो खर्चा आता है, तो वो महंगी होती है। तो उसके बाद जब उसका पाँच साल का एक टर्नओवर पूरा हो गया, उसने जो पीरियड लिया हुआ था, जिसके जो उसका एक मोनोपोली थी वो ख़त्म हो गई, तो अब दूसरी कंपनियां जो बनाएंगी तो वो सस्ती हो जाती हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इसको बोलते हैं जेनरिक ब्रांडेड। जब दूसरी कंपनियां भी उस कंपनी की दवाई को बनाना शुरू कर देंगी तो उसको बोलते हैं जेनरिक ब्रांडेड। तो इसके हिसाब से जितनी भी दवाइयाँ सब कंपनियाँ बनाती हैं वो जेनरिक ही हैं, ब्रांडेड सिर्फ एक ही होती है। उसके बाद जो बना रही है, चाहे वो कोई भी कंपनी हो, सिप्ला हो, जाइडस हो, रैनबैक्सी हो, वो सब जेनरिक ब्रांडेड है। और एक होती है जेनरिक, प्योर जेनरिक।
वो जेनरिक उनको बोलते हैं जिसपे सिर्फ दवाई का सॉल्ट लिखा होता है, यानी जैसे कि पैरासीटामोल बुखार की दवाई हम लेते हैं क्रोसिन, क्रोसिन हो गया ब्रांड, ठीक है, और पैरासीटामोल हो गया सॉल्ट का नाम। तो जहाँ पे सिर्फ पैरासीटामोल लिखा होगा तो वो हो गई जेनरिक दवाई, कोई नाम नहीं है उसके ऊपर। सरकार यही चाहती है कि सारा, जैसे बाहर के कंट्रीज़ में भी काफ़ी सारी दवाइयाँ जेनरिक होती हैं, ओवर द काउंटर मिलती भी हैं। तो हालांकि हमारे इंडिया में भी सेवेंटी परसेंट जो है मार्केट पे कब्जा जेनरिक दवाइयों का ही है, <laughs> जेनरिक ब्रांडेड या जेनरिक दवाइयों का, ब्रांडेड तो बहुत कम है। तो आ, सरकार ये चाहती है कि डॉक्टर हैं जो, उन्होंने बीच में एक निकाला भी था कि उन्नीस सौ पता नहीं ये 2012 में शायद निकाला था, उसके बाद में निकाला था कि एक फरमान कि सबको ब्रांड नेम नहीं लिखना, सिर्फ दवाइयों के नाम लिखो। अब उसमें प्रॉब्लम क्या हुई? प्रॉब्लम ये हुई, एक तो ये हो गई भाई अगर आप दवाइयों के नाम लिखोगे तो कहीं पे कॉम्बिनेशन में दवाइयाँ, जिसमें चार पांच दवाइयाँ एक साथ हैं, या विटामिन है इसमें दस विटामिन एक साथ हैं, तो किस किस का नाम लिखें। अच्छा, अगर हम जेनरिक दवाई का ब्रांड लिख देंगे तो फिर वो केमिस्ट अपने हिसाब से देगा और वो वो देगा जिसमें उसका प्रॉफिट ज़्यादा है। एक और मुसीबत, एक मुसीबत कम नहीं है यहाँ पे। आपने लिख दिया सॉल्ट का नाम पैरासीटामोल, अब वो चला गया पेशेंट केमिस्ट के पास। अब केमिस्ट के बाद जो जो ब्रांड पड़े हैं उसके बाद जेनरिक भी पड़ी होंगी, जेनरिक ब्रांडेड भी होंगी, तो वो जो चाहेगा वो देगा। अब वो अगर शरीफ आदमी है तो सस्ती वाली दे देगा, अगर उसको ज़्यादा पैसा कमाना है तो महंगी वाली दे देगा। तो अब पावर सारी चली गई केमिस्ट के पास। और जेनरिक ब्रांडेड में एक और प्रॉब्लम है कि ये दवाइयों के रेट अलग अलग क्यों होते हैं, किसी के कम है किसी के ज़्यादा हैं। और खाली अगर कंपनियों को ये बोल दें कि भाई आप ब्रांड नहीं लिखोगे, नाम ही नहीं लिखोगे, सिर्फ जेनरिक रखोगे, तो धंधा ही चौपट हो जाएगा। क्यों? जो जेनरिक ब्रांडेड दवाइयाँ हैं, है ना, तो उसमें मार्जिन ज़्यादा होते हैं। तो मार्जिन ज़्यादा होंगे तो जितने बीच में हैं लोग, सपोज कंपनी है, उसके बाद होलसेलर है, स्टॉकिस्ट है, रिटेलर है, तो सब अगर एक दवाई पे पाँच रुपये बच रहे हैं तो सबको एक एक रुपया मिलेगा, है ना, और मिल बची एक रुपये रहा है। तो इसलिए जेनरिक दवाइयाँ सस्ती होती हैं और जेनरिक ब्रांडेड महंगी होती हैं, क्योंकि इसमें एक ये भी प्रॉब्लम है कि सबके लॉस में चली जाएंगी कंपनियाँ जो भी बना रही हैं। एक तो ये भी इशू है। और कुछ कंपनियां सस्ती बनाती हैं दवाइयाँ, और मैं नाम तो किसी का नहीं बताऊंगा। जेनरिक ब्रांडेड में भी आप देखोगे तो एक कंपनी एक दवाई का रेट दस रुपये है, दूसरी का पाँच रुपये है। लेकिन आ, कुछ अब जेनरिक और ब्रांड में फ़र्क क्या होता है, एक सवाल ये भी है, क्वालिटी में क्या फ़र्क होता है जेनरिक ब्रांडेड में, ब्रांडेड में और प्योर जेनरिक में। यार ये ना, ये सवाल ऐसा है जिसका जवाब कोई नहीं दे सकता, दुनिया का कोई इंसान इसका जवाब देना मुश्किल है। हर कोई अपने माल को अच्छा बताएगा।
फैक्ट ये है कि जो ब्रांडेड होती हैं, जेनरिक ब्रांडेड होती हैं, हम जनरली जेनरिक ब्रांडेड अगर लिखते हैं सपोज़, तो हम बड़ी कंपनियों की दवाइयाँ लिखते हैं, जैसे सन फार्मा, जाइडस, कैडिला, कि हमें पता है कि ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं तो एटलीस्ट कुछ तो ये क्वालिटी रखेंगी। अब एक नई कंपनी <clears throat> कहीं भी एक कोने में जाके हरिद्वार में या सोलन में एक नई कंपनी बनाना शुरू कर देती है दवाई, अब वो उस नॉर्म्स को फॉलो कर रही है, क्या उसके इक्विपमेंट उतने ही अच्छे हैं, क्या वो हर क्वालिटी के पैमाने पे उतर रही है, ये कैसे पता चले? तो वो भी जेनरिक ब्रांडेड है, ये भी जेनरिक ब्रांडेड है। तो डॉक्टर कोशिश करते हैं कि जो जेनरिक ब्रांडेड हैं, तो मैं मैं क्या कोशिश करता हूँ, मैं करता हूँ कि दो चीज़ें हैं, चलो जेनरिक ब्रांडेड अगर लिखनी है तो वो लिखो जिसके रेट ज़्यादा ना हो, ठीक है, एवरेज रेट हो। अगर पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में तो मैं पाँच छः रुपये वाली दवाई कोशिश करूँगा लिखने की कि हाँ उस पर ट्रस्ट भी होना चाहिए कि हाँ ये इसकी इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, पता चल जाता है, ऐसा नहीं है। और दूसरा क्या है कि रही बात क्वालिटी की, तो जेनरिक जो होता है, जो प्योर जेनरिक है उसकी क्वालिटी के बारे में मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता हूँ, वो कितनी इफेक्टिव है नहीं है मैं नहीं बता सकता हूँ भाई, इसमें तो मुझे माफ़ कर दो, बोल दो हाँ मैं कंफ्यूज हूँ भाई, मैं कंफ्यूज हूँ। लेकिन क्या मुझे जेनरिक खरीदनी चाहिए, प्योर जेनरिक जिसमें सॉल्ट का जो जन औषधि पे मिलती हैं, तो क्या हमें वो दवाइयाँ लेनी चाहिए? सर बिल्कुल लेनी चाहिए, क्योंकि अगर फ़र्क होगा तो उन्नीस बीस का फ़र्क होगा, लेकिन जो आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता, जिसकी जेब में पैसा नहीं है, भाई तुम्हारे लिए खोली गई हैं वो दवाइयाँ, वो जन औषधि तुम्हारे लिए खोली गई हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते, आप जाके लो और थोड़े दिन खाओगे तो पता चल जाएगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा भाई इसमें दम है नहीं है। <laughs> अब मान लो आप एक शुगर की दवाई खा रहे थे पहले ब्रांडेड, अब आपने सोचा चलो मैं फ्री की खाना शुरू कर दूँ, तो आपको खुद पता चल जाएगा पंद्रह बीस दिन महीना खा के कि यार कहीं शुगर बढ़ तो नहीं किसको खाने के बाद, तो आप खुद जज कर लोगे, आप ही खुद ही जज करो। तो मैं तो ये आपके ऊपर ही छोड़ दिया कि कौन सी अच्छी है। लेकिन हाँ, अगर आपकी जेब में पैसे नहीं है भैया, जेनरिक खरीद लो, जन औषधि चले जाओ, वहाँ से ले लो दवाइयाँ। दूसरा क्या, उन्नीस सौ पचानवे में अब जन, एक जेनरिक ब्रांडेड 500 की है, दूसरी दवाई 300 की है, कितना फ़र्क है इंजेक्शन में। तो उन्नीस सौ पचानवे में ड्रग प्राइस कंट्रोल एक्ट आया था, जिसमें कि कुछ दवाइयों को उसमें डाल दिया गया था कि आप इससे ज़्यादा प्राइस एमआरपी बढ़ा ही नहीं सकते। फिर धीरे धीरे उस लिस्ट में बहुत सारी दवाइयाँ आती गई, काफ़ी सारी दवाइयाँ ऐसी आ चुकी हैं जहाँ पे एमआरपी ज़्यादा नहीं रखी जा सकती है। और सरकार ने एक नियम ये भी बनाया कि जो आप दवाई का नाम होता है उसका नाम का साइज़ डबल करो और कंपनी का साइज़ छोटा रखो, ब्रांड का साइज़ छोटा करो उसको बड़ा करो, सॉल्ट का नाम, जिससे जो लेने वाला है उसको पता चल जाए भाई सॉल्ट है कौन सा, इसमें क्या दे रहा है मुझे, ठीक है। और दूसरा ये भी एक रूल आया था कि केमिस्टों को एक जेनरिक का अलग अपना बनाना चाहिए उसके अंदर, अपनी शॉप के अंदर जगह कि इधर जेनरिक मेरी अलग और इधर ये वाली। तो उनको एक, ये भी एक रूल आया था, अब कितना फॉलो होता है मुझे पता नहीं है। रूल तो आते जाते रहते हैं, <laughs> कौन फॉलो करेगा ये पता नहीं, और कौन कितना अच्छा ये भी नहीं पता है। सबसे बड़ी दुविधा ये है। और क्वालिटी इंडेक्स जो होता है जी, मेरी दवाई G M P W H O certified है, फलाना सर्टिफाइड है। अबे यार, एक तो ये भी दिक्कत है ना, I S I मार्का, फलाना मार्का, आपको भी पता है, रोज़ फ़ोन आते हैं, सर I S I का ठप्पा लगवा लो हम आप। <laughs> बट ये तो सर्टिफाइड है भाई, कैसे भी ले लो, कहीं से भी कैसे भी कर लो। लेकिन हाँ, जो रेप्यूटेड कंपनियाँ हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, तो लोगों को, डॉक्टर्स को भी ये लगता है कि यार ये इतनी रेप्यूटेड हैं तो शायद कुछ अच्छा ही होगा, और पेशेंट भी जब खाते हैं तो उनको लगता है कि ठीक है। तो ये एक हमारा ना माइंड सेट है <clears throat> कि हमें लगता है कि, और एक चीज़ और है, अगर दवाई जैसे दिल्ली में बन रही है, मान लो दिल्ली में वो मार्केटिंग हो रही है, दिल्ली में बन रही है, तो उसको लोग बोलते हैं तो लोकल दवाई है। अगर वही दवाई मुंबई वाला खाएगा तो उसको वो अच्छी लगेगी, और मुंबई वाला मुंबई की दवाई खाएगा तो लोकल हो गई। तो लोकल ये सब कुछ नहीं होता, समझ गए कि ये लोकल है, ये फलाना है, ये नकली है, लोकल है तो जेनरिक हो गई। अपनी दवाई को जो कंपनी वाले आते हैं अपनी दवाई को बताते हैं ब्रांडेड और दूसरों को बताते हैं जेनरिक, जबकि सबकी सब जेनरिक है, सब जेनरिक ब्रांडेड हैं। और कुछ कंपनियां जो सिप्ला टाइप की हैं या इंटास हैं, वो प्योर जेनरिक बनाती हैं, लेकिन उसमें नाम लिखा होता है ब्रांड का, लेकिन उसमें मार्जिन बहुत ज़्यादा होते हैं, ये सबको पता है। और केमिस्ट भी कई बार जब आप डिस्काउंट, अब केमिस्ट भी क्या करें, आप कहते हो डिस्काउंट दो जी पंद्रह परसेंट बीस परसेंट, केमिस्ट बेचारा क्या करे आप बताओ, उसको मिली बीस परसेंट रहा है, आप कहते हो मुझे पंद्रह परसेंट डिस्काउंट दो, पाँच परसेंट में उसका खर्चा निकलेगा क्या घर का, तो वो क्या करेगा, वो एक मॉलिक्यूल सब्सिट्यूट कर देगा आपका। और ख़ास तौर से वो जो गैस वैस वाली दवाई होगी ना, जैसे रेबलेट डी एस आर की जगह रेबिसेक डी एस आर दे देगा, जिसमें उसको मार्जिन है, तो वो डिस्काउंट कहाँ से दे भाई, आप खुद सोचो। हाँ, अगर आप एक ही दवाई लेने जा रहे हो, आप सिर्फ रेबलेट लेने जा रहे हो और वो रेबिसेक पकड़ा रहा है, तो भाई फिर तो वो मार्जिन कमाना चाहता है, सीधी सी बात है भाई, उसको उसमें ज़्यादा बच रहा है तो वो चेंज करके देगा देगा। लेकिन आप दस दवाइयाँ खरीदने जा रहे हो और आप कहते हो मुझे पंद्रह परसेंट डिस्काउंट दे, ऑनलाइन तो बीस परसेंट मिल रहा है, आप बोलते हो ना उसको ये आजकल लोग, तो वो बेचारा कहाँ से कमाए, वो एक मॉलिक्यूल को जेनरिक के साथ एक्सचेंज कर देता है कि भाई ये ले लो, वो वाला है नहीं मेरे पास। तो वो वहाँ पे थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करने की कोशिश करता है कि हाँ भाई मैं इसको डिस्काउंट जो दे रहा हूँ तो मुझे भी तो कुछ बचा, उसके भी तो बच्चे भी, भी भाई घर में फैमिली है उसकी। आप तो चाहते हो कि ऑनलाइन भी डिस्काउंट मिल जाए, यहाँ से मिल जाए, वहाँ से भी मिल जाए, और तुम किसी को ना दो कुछ। <laughs> तो आ, इसको मैं क्या बोलूँ, करप्शन बोलूँ, क्या बोलूँ, कुछ नहीं, सारा ऐसे ही चल रहा है भाई, दुनिया ऐसी चल रही है। मैंने तो बता दिया फैक्ट कि भाई ऐसे ही चलेगा और ऐसे ही चलता रहेगा। अब जो ये रूल लाने की बात करते हैं कि प्योर जेनरिक बेचो, ब्रांड होना ही नहीं चाहिए, तो कंपनियों का तो धंधा ही चौपट हो जाएगा, बंद हो जाएंगी सारी कंपनियां। क्यों? अगर उसमें नाम ही नहीं होगा तो आप तो लिख दोगे पैरासीटामोल, अब वो जाएगा केमिस्ट पे, अब केमिस्ट कौन सी कंपनी की देगा पता ही नहीं। यार बहुत बड़ा सिर दर्द है ये जेनरिक वर्सेस ब्रांडेड, कि कौन सी अच्छी कौन सी ख़राब। बस सीधी सी बात है, जेब में पैसे हैं तो जन औषधि से ले लो, पैसे नहीं हैं तो ब्रांड, पैसे हैं तो ब्रांडेड ले लो। इतना ही बता सकता हूँ भाई, किसमें कितना फ़र्क है ये तो ऊपर वाला ही जानता है। चलो मैंने सब कुछ बता दिया। और कौन सी दवाइयाँ हैं जहाँ पे जेनरिक ब्रांडेड में जहाँ पे ब्रांड चेंज करने से फ़र्क पड़ सकता है, है ना? ये मेरे से किसी ने पूछा था। और थायराइड में तो खास तौर से है कि आप अगर एक ब्रांड खा रहे हैं तो उसको वही रखें। तो कौन कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जहाँ पे ब्रांड चेंज करने से भी फ़र्क पड़ सकता है, इवन एक ब्रांड में और दूसरे ब्रांड से जाने में। थायराइड की दवाई, दूसरा फिट्स की, एंटी एपिलेप्टिक जिसको बोलते हैं, फिट्स की दवाइयाँ, थायराइड की दवाइयाँ, हार्ट की दवाइयाँ कुछ हैं, एंटी एरिथमिक ड्रग, और लिथियम, एक लिथियम सॉल्ट है जो दिमाग में, दिमाग की मानसिक रोगियों को दिया जाता है, क्योंकि इसीलिए इन लोगों का लेवल भी नापा जाता है जब आप दवाई देते हैं। और हाँ, कि कोई दवाई कितनी इफेक्टिव है उसका एक पैमाना हो सकता है। आपने दवाई खाई, उसका ब्लड में पता लगाओ कि इसका लेवल कितना आया इस दवाई को खाने के एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, तो उससे भी पता चल जाता है कि दवाई कितनी बॉडी में जा रही है, कितना एक्ट कर रही है। तो ये कुछ दवाइयाँ हैं जहाँ पे ब्रांड चेंज करने से प्रॉब्लम आ सकती है। नंबर वन फिट्स की दवाइयाँ, नंबर दो थायराइड की दवाइयाँ, नंबर तीन हार्ट की एंटी एरिथमिक दवाइयाँ और लिथियम। ठीक है, तो इतना ही बहुत है यार, ये तो ज़्यादा ही पढ़ा दिया मैंने। <laughs> चलो चलता हूँ यार, संडे मेरा भी है, क्या करूँ, मैं भी इंसान हूँ, मुझे भगवान बनाना बंद करो भाई, नहीं तो बर्बाद हो जाऊँगा, मैं सच्ची बता रहा हूँ। ये भगवान भगवान जो होते हैं ना, ये बाबा इतने सारे जो बन गए हैं, फलाना बाबा, ये बाबा, वो बाबा, सब अंदर है। <laughs> मुझे तो ज़मीन पे ही रहना है, ना मुझे ऊपर जाना है, ना मुझे अंदर जाना है, और ना मुझे आश्रम खोलना है। तो मुझे इंसान हूँ, इंसान रहने दो। बाय, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, आपका अपना, और नमस्कार, नमस्कार इंडिया। ये बोलना बहुत ज़रूरी है भाई, लोग नाराज़ हो जाते हैं। चलो बाय।